तो आज हम बात करने वाले हैं कि 8th of June को यानि की Monday को next week को हमें कौन से कौन से stocks को buy करके चलना चाहिए इंट्राडे के purpose से और किस तरीके से market रहे सकती है उपर जा सकती है नीचे रह सकती है और किस तरीके से हमें trade लेना है वो सारी discussion करेंगे एक option strategy आपके साथ में लेकर आया हूँ एक option call आपके साथ में लेकर आया हूँ जो भी आप Monday के market में लेकर चल सकते हैं हमने आपको Friday को बताया था कि आप एक tech Mahindra buy करके चल सकते हैं option जिसका target हीट हो गया था उसी के साथ एक और option call में आप लोगों लेकर आया हूँ जो आप Monday को treat कर सकते हूँ वीडियो पर आपको show कर जाएगा सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि कौन से stocks हमें buy करके चलने हैं उसके बाद हम option call की बात करेंगे option call में में क्या काम करना है उसके बाद हम बात करेंगे चार्ट पर जाके study करेंगे कि यह जो 5 stocks में आपको दी है यह क्यों दी है वहाँ पर आप देख सकते हैं कि जब भी हम आपको यहाँ पर stocks देते हैं या फिर वो कल open होके gap of open होता है है gap down open होता है तो उस वज़े साव ट्रेड नहीं ले पाते हैं तो live market पे हम आप लोगों को थोड़ा बहुत support करते हैं कि कौन सा आप अभी बाय कर लो आपको आज इंट्रेडे में ही फाइदा दे जाएगा तो उससे थोड़ा बहुत फाइदा कमा सकते हैं तो अभी तक आप लोग ने अगर टेलीगराम चैनल जॉइन नहीं करा फर्स्ट इंवेस्मेंट जागे जॉइन कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन प अभी है नेक्स्ट टॉपिक जो नेक्स्ट पर्टिकुलर टॉपिक हम सिखा रहे हैं वो हेड इन शोल्डर पैटन है और उस पर भी आपको बहुत नौलज प्रोवाइड होगे वहापर हम Q&A सेशन भी रखते हैं महापर आप लोगों के डाउट्स लिये जाते हैं और आप पास 343-347 तक कर टागेट से एक्सपेक कर सकते हैं स्टॉप लॉस 334 का यह हमने एक BTST ट्रेड भी दे रखा है अगर श्याद हमने टेलीगराम चैनल पर नहीं दे रखा होगा तो हमने अपने प्लेट क्लाइंट्स को यह BTST कॉल दे रखा है इसके बारे में चार्ट में बत बाटा इंडिया बाय करने की सला है मुझे कनफोर्मिशन मिल गई है पर कनफोर्मिशन मिली है मुझे अराउंड तीन बज़े के आसपास मिली थी तो मैं पूरा शौर नहीं हूँ तो जैसी ही कल मार्केट ऊपर खुलती है मतलब मार्केट हम देखते हैं पॉजेटिव आपको 1406 का मिंटेन करें रखना पड़ेगा अजंता फामा आप लोगों को कल भी प्रुवाइट कराया और हमने अपने क्लाइंट्स को भी जंता फामा इंट्रेडे में बाय करवाया था जिसका टागेट अचीव हो गया था और आप लोगों भी यूट्यूब पे आपको 1459 का मिंटेन करके रखना पड़ेगा अब आते हैं आपके लिए बाटा इंडिया का ही लेकर आओ बाटा इंडिया का ही लेकर आओ बाटा इंडिया जून का कॉल ऑप्षिन बाय करके चलना है जो कि 49 रुपीज के अराउंड ट्रेड कर रहा है एक अंफर्मेशन अगर हमें कल मिल जाती है और तो बहुत बढ़ी है टागेट्स है और मैं एक्सपेक कर सकता हूं कि यहां से यह 80 तक के लेवल्स भी अराम से दिखा सकता है आप लोग अगर मेरे चैनल पर जोड़े हैं तो यह चीज़े आप मिस नहीं कर सकते हैं इसी से आपको फाइदा होने वाला और इसी से आप लोग पैसा कमा सकते हैं कैसे यहां पर मैंने सब्सें लगा रखा है मैं आपको जूम करकर दिखाता हूं आप दखेगा यहां पर आपर दिखेगर यहां पर मैं एक वीडियो अप्लोट करिये 17 एक स्विंग ट्रेड जो की एबउया की ओपर एक सटॉक सारा 3 months provide करा सकता है within 3 months पूरत 3 months भी नहीं लगाएगा और यहां पर अगर आप ट्रेड लेंगे तो definitely आपको यह फाइदा देकर जरूर जाएगा इसको watch कर सकते हैं उसी के साथ आप देख सकते हैं दो हफ़ते पहले पुरानी बात है टू वीक्स पुरानी बात है मैंने एक वीडियो अप्लोड करी थी सिर्फ 2600 मेंबर्स ने ही वीडियो को देखी थी और उन लोगों में सही कुछ लोग ने फायदा उठाया होगा मैंने का था स्विंग ट्रेट इंडि को शेयर बाय करके चलेगा यहाँ पर देख सकते हैं मैंने वीडियो भी अप्लोड करी थी 22 में को 22 में को मैंने बोला था बाय करके चलना जब यह 2960 के आसपास चल रहा था और मैंने बोला था कि हमारे टागेट 1180 के हैं और अगर आप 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 जाके देखेंगे तो 1180 का टागेट हिट कर चुका है और आप देख सकते हैं कि किता बढ़ियर रिटर्न यह दे कर जा चुका है तो ऐसी स्विंग ट्रेट कॉल्स अगर आप लोग जानना चाहते हैं जो कि हमने इंडिको जैसा दिया और हमने यह ब कर देता हूं डेदी चाट यहां पर हम देखते हैं कि हम यहां पर क्या वेक अब देख सकते हैं एक आ बाट लोगों को बाटा इंडिया पहले भी कर आया था आप आप देख सकते तो इस range की ऊपर निकला था इस range की ऊपर हमने बोला था इस level पर यह particular candle पर हमने आपको बोला था कि buy करें क्योंकि इसके probability chances है कि यह break हो सकता है आप जाके देख सकते हैं अगर यह मैं आप देख सकते हैं यह 1st of June को है तो 1st of June को यह candle बनी थी तो मैं आपको दि सकते हैं एक huge gap up हुआ था और उस level से इसने बहुत बढ़िया return दिया था यानि कि 40 to 50 points की एक rally दी थी तो यही आपको particular stocks provide होते हैं और इसी तरीके से आपको फाइदा होता है तो please अगर यह आपको वीडियो पसंदार यह topic पसंदार है तो like करिए smash करिए thousand likes का aim रखके चलते है इस वीडियो पर इस अब बारा बाइद के लिए क्लिए क्यों बन रहा है आप देख सकते हैं आपको दिखाता हो यहां पर यहां इस के लिए एक pen on कर देता हूं कि आपको यहां पर clear करने के लिए मैं यह कर देता हूं सो यहां पर आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं यह एक रेंज के अंदर चल रहा था यह एक रेंज के अंदर था रेंज का इस लेवल से यहां पर इसने ब्रेक आउट दिया उपर गया नीचे आया यह देख सकते हैं यह वाली कैंडेल री टेस्ट करी नीचे क्लोस निकरी सिर्फ विक थी जो कि यहाँ पर एक फॉल सिकनल था उसके बाद हमने देखा आज के दिन क्या हुआ यानि कि फ्राइडी के सेशन के दिन यह जो कैंडल एक थर्जडे को बनाई थी उसके ऊपर जाके एक लोज करने में काम्याब कर गई यानि कि इसने यहाँ पर सपोर्ट लि और उसको भी शायद ब्रेक करने के इसके चांसे हैं फॉर्टी टू फिफ्टी परसंट के सो यह आपको जो मैंने कॉल ऑप्शन दे रखिया यह आपको फाइदा दे सकती है ठीक है गाइस अब हम बढ़ते हैं अगर नेक्स टॉक की तरफ तो नेक्स टॉक मैंने आप लोग घि에 कॉल तो टाल सील का में चार्ट ऑपन करता हूं यह इंडिकेंटर्स के हैं अपने को ही ज़रूरत नहीं है यहां पर बढ़ते हो यह आप देख सकते हैं टाटा स्टील का यह मैंने पर्टिगुलर चार्ट ओपन कर लिया है अब आपको देखना है यह क्या चीज बता रही है सबसे पहली बात तो आपको यह चीज देखनी है कि एक राउंड शेप पैटन के ऊपर से जाके निकला है निखातों मारत वेट करिया आपको समझ में आजाएगा ठीक है यह देखेगा अब यह आप देख सकते हैं यह राउंड शेप पैटन के ऊपर से निकलते हैं मैं देखने को मिल रहा है मैं ऐसे थोड़ा सा नीचे लेकर जाता हूं तो आपको और क्लारिफा मिलेगा यह देख सकते हैं अब एक चीज मुझे क्या बता रही है मैं से जूम करके आपको दिखाता हूं हर चीज आप लोगों के लिए समझने वाता है अगर आप समझेगे नीच आर्ट को तब आप मार्केट में ट्रेड नहीं ले पाएं यह देख सकते हैं यह ती बड़ी जो कैंडल आपको देखने को म मार्ट था यह स्टॉंग रिजिस्टेंस था अब मार्केट ने नीचे से एक आप देख सकते हैं यह देखिए यह राउंडशे पैटन मनाया है एक्जक्ट अपने इस लेवल पे आया था और यहां पर हमने एक सेलिंग देखी उसके बाद हमने दुबारा एक ग्रीन कैंडल 337 लेवल के उपर जाके भी यह बंद उने में काम्याब हो चुका है अब अगर इसकी उपर यह निकलता है तो आप यहां देख सकते हैं यह ग्याप आपको दिख रहा है यह जो इसने ग्याप बना रखा है यह ग्याप को फिल करने की यह कोशेश करेगा यह वाले कैंडल औ आप इसको होल्ड कर सकते हैं यही मेरा बीटीएस्टी ट्रेट था और पॉसिबिलिटी चांसेज मुझे हैं कि शायद इस ग्याप तक भी जाने की कोशिश करें तो यह हमारा स्टॉक था इस इस पर्टिकुलर्ट नालेस से ही हमने आप लोगों को प्रोवाइड कर आया वो यह लिए बॉटम यह मैंने टॉप लिया ठीक है अ सॉरी मुझे टॉप टॉप निकावता है क्या यह उपर से नीचे देख रहे हैं ठीक है यह देखें आइस अब यह चीज मुझे क्या बता रहे है सबसे पहले आपको यह देखना है कि रेड लाइन का इनिशेट कर रही है यहां आप देखेंगा यह रेड लाइन मुझे बता रही है कि यहां मैं देखें सपोर्ट देखने को मिला फॉर्स टाइम सेकेंड थर्ड टाइम इसने इस लेवल को ब्रेक कर रहा और कैंडल देख रहे है कितनी बड़ी रेड कैंडल बने थी यहां पर जब उसके बाद ऊपर यह गया फिर नीचे आया यहां पर आप देख सकता है इससे रिजिस्टेंस बन रहा था अब इसने दुबारा ब्रेक कर दिया अब आप देखिए जब मैंने उपर टॉप से लेके बॉटम तक एक फिबोनाची बनाया तो मुझे पता चला जब नीचे से यहां से एक रिकवरी आना शुरू हुई तो उसमें सेल ओफ कहां पर आया 0.5% retracement यानि कि 50% retracement लेवल पर जो की यह लेवल था जो की 280 का लेवल है नीचे आया हम आसे एक consolidate कर आप यहां देख सकते हैं consolidate करने के बाद हम देख रहे हैं दुबारा उपर जा रहा है तो अपने previous high 280 लेवल तक ही अराम से जा सकता है एक confirmation मुझे कैसे मिला मुझे confirmation मिला इस लेवल पर क्योंकि इसने 38.2% retracement लेवल के उपर जाके close करा यहां पर यह देख रहे हैं इसके उपर जाके close कराया मेरे लिए एक best buy बन चुका है यहां देख सकते हैं multiple bar यहां पर इसने support लिया इसके उपर break कराया टागेट्स मेरे आ रहे हैं यह लेवल के तो यही मेरा बीटी एसी ट्रेड भी था देख सकते हैं मुझे लगता है कल यह फायदा दे सकता है market open होते ही और यहां पर हम लोग फिर exit position बना सकते हैं next है guys अगर मैं बात करूं तो realis india ठीक है realis india की बात करते हैं realis india देखते हैं कि वह किस बढ़ी तरीके का stock है और हमने आपको यह क्यों प्रॉइड करा है yeah so basically आप realis india में भी देख सकते हैं क्या चीज बता रही है यह चीज मुझे यही बता रही है कि मैं एक और line आप लोग लिए draw कर देता हूं कि आपको confusion आओ yeah basically आप यहां देख सकते हैं मुझे बता रही है कि एक flag and pole या फिर हम बानके चल सकते हैं pin and pattern deformation है आप देख सकते हैं एक यहां से एक अप्पू भाई range के अंदर रहा इस range का यहां पर इसने consolidate कर और कल के दिन इसने आपर break कर दिया break करने के बाद मैं और चीच क्या देख रहा हूं कि जो इसका previous high था जासे selling point था उसके उपर जाके भी close करने में कामयाब हो गया previous high के उपर close करने में कामयाब हो गया तो यहां पर एक buying बन सकती है मैं अगर minimum target भी लेकर चलता हूं तो इसका previous swing high यह level वहां तर मुझे लगता है कि 247 तक यह जा सकता है so इस particular stock से हमने आप लोगों को recommend कर रहा है अब देख सकते हैं मैं अगर बात करता हूं nifty की nifty और bank nifty एक बड़ चेक कर लेते हैं nifty buy करना है में 10,200 क्यूपर 10,300 तो 10,350 का target होगा बट अगर 10,000 का level break करता है तो हम shot की तरीके से initiate करेंगे levels आपको telegram channel पे सारा support आपको telegram channel पे provide नहीं हो पा रहा कोई बात नहीं है आपको वहापर levels provide हो जाएंगे तो मैं इसी के साथ वीडियो को wind up करता हूं वीडियो पसंद आए होगी तो वीडियो को like करिए smash करिए और guys यह video देखना बिलकूल मत बूलेगा swing trading के ऊपर और share कर यह particular video क्योंकि यही चीज आपको फाइ indigo के share को हमने इस level पर buy करने की सला देती यह देखरे हैं यहाँ पर यह आप देखरे हैं यह line मैंने draw करी simple line draw करी है यहाँ पर हमें continuously support देखने को मिल रहता इस level पर हमने video बनाई आप लोगों को buy करने की सला दी आप देख सकते हैं यहाँ पर इस लेवल पर सौर है यह जो लेवल था इस लेवल पर हमने आप लोगों बाय करने की सला दी और टागेट देख रहें किस तरीके से उपर जाके गया है वीडियो प्रूफ है जाके चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी लेटेस वीडियो को पाने के लिए मैं शिवांच बसीन मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो पे साइनिंग आफ जिन बंदों ने भी ये वीडियो को देखके पर्टिवलर स्टॉक को होल्ड करा है तो मुझे प्लीज कमेंट सेक्षिन में बताइएगा और मुझे अपना स्क्रीन शॉट शेयर करना बिलकूल मत बुलिगा